कभी सपने में ऐसा सोच सकते हो आप, सामने कुर्सी पे देश की प्रधानमंत्री बैठी हो और हेलो हाय नमस्ते की जगह आप उनको स्वीटी बोल दो। सोचो ऐसा कांड करने वाले इंसान की अगर बायोपिक बनेगी तो भैया उसमें एक्टर भी ऐसा इंसान लेना पड़ेगा जो असली दुनिया और सिनेमा के बीच का फर्क खत्म कर दे। बात sam bahadur की हो रही है, वो फिल्म जो मेरे हिसाब से 2023 में एकदम टॉप पे जाके बैठेगी, सिर्फ पैसा नहीं इज्जत दिलाएगी पूरे इंडियन सिनेमा को। तो बॉस कल आया फिल्म का trailer और शायद इससे ज्यादा कंप्लीट फिल्म कोई भी इंडिया में आज तक नहीं बनी होगी। सच में रोंगटे खड़े हो गए थे मेरे। हर एक सीन trailer का ऐसा लग रहा है कोई सीसीटीवी फुटेज चालू कर दिया हो रियल लाइफ का उस टाइम जो कैमरा पे शूट किया गया था। मतलब फर्क बताना ही मुश्किल है कि ये सिनेमा है या फिर असली जिंदगी। इतना ज्यादा किसी कैरेक्टर के साथ जस्टिस करते हुए मैंने किसी एक्टर को आज तक नहीं देखा। vicky kaushal भाई साहब, ये बंदा लिटरली 100-200 एक्टर्स का टैलेंट अपने अंदर रखता है। जो ये कर रहे हैं sam bahadur में वो 1000 करोड़ से ज्यादा कीमती है। इनको देखकर बाकी लोग सीखेंगे कैसे किसी रियल लाइफ हीरो को जिंदा किया जाता है स्क्रीन पे। और पता है मैं इतनी ज्यादा कॉन्फिडेंट क्यों हूँ इस फिल्म को लेकर कि सच में कोई भी इंसान इसके अंदर दूर दूर तक एक गलती भी नहीं ढूंढ पाएगा, क्योंकि सैम मानेकशॉ जिनके ऊपर ये फिल्म बनाई जा रही है उनकी जिंदगी सिनेमा के इमेजिनेशन से भी ज्यादा इंटरेस्टिंग है। ट्विस्ट एंड टर्न्स भरे पड़े हैं अंदर, ऐसे काम किए इन्होंने जो असली जिंदगी कम और किसी फिल्म की कहानी ज्यादा लगते हैं। वर्ल्ड वॉर टू में 6-7 गोलियां खाने के बाद भी जो इंसान उसको गधे की लात से कंपेयर कर दे तो समझ लो कि उसकी पर्सनल जिंदगी कितनी मसालेदार रही होगी। और भैया meghna gulzar ये फिल्म बना रही हैं जिनको अच्छा खासा एक्सपीरियंस है पेट्रियोटिज्म वाले सब्जेक्ट को सिनेमा की शक्ल देने का। स्कूल में वही हिस्ट्री पढ़ने में कितनी बोरिंग लगती है, लेकिन राजी में एक हिंदुस्तानी जासूस ने पाकिस्तान में घुस के क्या किया वो आज भी सबको याद होगा। trailer को देखने के बाद एक बात तो पक्की है, sam bahadur कोई बॉलीवुड फिल्म नहीं है, ये इंडियन सिनेमा है असली वाला, जिस वजह से लोग थिएटर जाना पसंद करते हैं। trailer में मेरे लिए सबसे बेस्ट चीज ये है कि पूरे 2 मिनट 40 सेकंड सिर्फ vicky kaushal बोल रहे हैं, लेकिन 2 घंटे भी उनको सुनना पड़े तो रेडी हूं मैं। इस तरीके की डायलॉग डिलीवरी की हर बात में कुछ नया सीखने को मिले, इसको बोलते हैं दमदार परफॉर्मेंस विद खतरनाक पावरफुल राइटिंग। देखा आपने, किसी भी फिल्म के teaser trailer को स्पेशल बनाने के लिए उसमें म्यूजिक डाला जाता है बैकग्राउंड में, लेकिन sam bahadur के trailer में उस म्यूजिक को याद किया किसी ने? जी बिल्कुल नहीं, क्योंकि सामने स्क्रीन पे जो बोला जा रहा है उसमें असली सिनेमा की ताकत छुपी है। vicky kaushal को अभी तक हम सिर्फ अच्छा एक्टर मानते हैं, लेकिन sam bahadur के बाद इनकी एक अलग कैटेगरी बनेगी जिसका टाइटल होगा इम्पॉसिबल एक्टिंग, असंभव। अब ये गलती से मत सोचना कि फिल्म का सब्जेक्ट देशभक्ति वाला है तो तारीफ एकदम फ्री में मिल रही है। जी नहीं बॉस, ये सिनेमा फुल ऑफ एंटरटेनमेंट है। जो काम होता है एक फिल्म का, पब्लिक के पैसे वसूल कराने वाला एक्सपीरियंस देना थिएटर के अंदर, वो सिर्फ 2 मिनट के trailer से मिल गया मुझे, तो 2 घंटे जैकपॉट होंगे। और जिसको शक है ना कि sam bahadur वर्सेस animal वाले क्लैश में vicky kaushal की फिल्म बेइज्जती से हार जाएगी, बहुत पीछे रह जाएगी, उरी का किस्सा भूले तो नहीं हो आप, सिर्फ 25 करोड़ का बजट था फिल्म का और फाइनल कमाई 350 करोड़ के आसपास पहुंच गई। ठीक वैसे ही बॉस sam bahadur भी कछुए वाली फिल्म है ये, खरगोश बन के 30-40 करोड़ एक दिन में नहीं करेगी, लेकिन 5-10 करते करते 100-200 तक पहुंच जाएगी। अब मैं अपने शक बचा के रखूंगी 1 दिसंबर के लिए, बहुत कुछ बोलना बाकी है अभी, लेकिन फिल्म देखने के बाद सुनोगे तो ज्यादा मजा आएगा। एक फाइनल वोट तो बनता है यार पब्लिक जी, animal vs sam bahadur। आपके हाथों में 500 का नोट है, बोलो क्या करोगे, कौन सी फिल्म चॉइस कर पाओगे या फिर दोनों, ईमानदारी से बता दो।
बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.